Hello Dosto, आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे एक शानदार और ज़बरदस्त टॉपिक के बारे में, जो यहाँ पर देखिए IPO आने वाले हैं। कुछ ऐसे शानदार केमिकल कंपनियों के देखिए IPO आने वाले हैं। दो कंपनियों के बारे में बात करते हैं, आपको उनका इंट्रो बताना चाहूँगा। इन कंपनी में इतना दम है दोस्तों कि आपको पैसे कमा के दे सके। आप पास स्टेप बाय स्टेप सुनना, आपको पता चलेगा कि कौन से दोस्त IPO आने वाले हैं, उनके नाम क्या और कब तक आ सकते हैं उसके बारे में। कुछ महीनों में आपको कहूँगा इनके IPO ज़रूर आएंगे, ये बात आप अंडरस्टैंडिंग करके रखना। और स्पेशल केमिकल के इन कंपनी के बिजनेस है। अभी केमिकल सेक्टर की बात जब भी आती तो मैं आपको एक बात समझाते रहता हूँ कि केमिकल के बिजनेस ट्वेल्व मंथ चलने वाले हैं और इन कंपनी के बिजनेस को आप समझेंगे तो आपको बहुत ज़बरदस्त तरीके से बेनिफिट होगा। देखिए सबसे पहले एक कंपनी का नाम बताना चाहूँगा, उसका नाम है देखिए अनुपम रसायन, इस कंपनी का नाम है। और इस कंपनी का यहाँ पर आपको कहूँगा IPO आ जाएगा कुछ दिनों में। अब इस कंपनी में पैसे किस तरीके से बनेंगे और क्या इसमें यहाँ पर अच्छी बात है उसके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा जिस तरीके से अनुपम रसायन की बात आती है तो इसमें कंपनी में कुछ अच्छी बात नज़र आ रही है, मैं आपको बताना चाहूँगा। इस कंपनी में बेनिफिट की बात बताना चाहूँगा, कंपनी एग्रोकेमिकल साथ साथ बताना चाहूँगा कंपनी आप देखेंगे पर्सनल केयर, यहाँ पर फार्मास्यूटिकल ड्रग्स और साथ साथ आप देखेंगे जो फार्मास्यूटिकल में जो मेडिसिन बनती है उनके पर्टिकुलर केमिकल बनाने का कंपनी काम करती है। मैं आपको यहाँ पर दिखाना भी चाहूँगा, जानबूझकर आप, आप ज़रूर इसको अंडरस्टैंडिंग करना दोस्तों कि कंपनी में इतनी अच्छी बातें इसलिए है कि कंपनी का बिजनेस अच्छा है। आप यहाँ पर देख भी सकते हो और पढ़ भी सकते हैं, आपको देखने को और समझने को बहुत कुछ मिलेगा। जब भी किसी भी कंपनी का IPO आए उससे पहले आप अंडरस्टैंडिंग करना। देखिए अनुपम रसायन और दूसरा देखिए लक्ष्मी ऑर्गेनिक, ये दो कंपनीज है इंडिया की, इनमें यहाँ पर आपको इन्वेस्ट करने का मौका मिल सकता है। इनका IPO आएगा, उसकी डेट और जो भी अपडेट आएगी मैं तो आपको बता ही दूंगा, बट ये बातें आप समझ जाना। जिस तरीके से मैंने आपको अनुपम रसायन के बारे में कहा है कि वो 750 से लेकर 800 करोड़ रुपए रेज करना चाहते हैं IPO प्राइस से, और यहाँ पर इनके बिजनेस के बारे में बात की। इनके कुल मिला के आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर कितने तो छः ऐसे यूनिट्स अवेलेबल है इंडिया में जो यहाँ पर काम करते हैं इससे रिलेटेड। यहाँ पर आप देखेंगे उनके बारे में कुछ कहा भी गया है, यहाँ पर प्रमोटर के बारे में सब कुछ बातें भी की गई है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जिस तरीके से इंडिया में बहुत अच्छी तरीके से आप देखेंगे सेमकॉन स्पेशलिटी केमिकल और रोसरी बायोटेक इनके जो लिस्टिंग हुई है इतनी ज़बरदस्त तरीके से, और उसमें सब्सक्रिप्शन भी बहुत अच्छा हुआ है। उसी हिसाब से अभी ये दो कंपनी के IPO आने वाले हैं। ये बात सुनने वाले को इतना तो समझ में आता होगा कि मुझे लगता है कि जो कंपनी के IPO आने वाले हैं उनमें हमें बेनिफिट कमाने की कोशिश करनी चाहिए। जिस तरीके से मैंने आपको ये सभी बातें की है आप यहाँ पर देख सकते हैं, पढ़ने को आपको सब कुछ मिलेगा आर्टिकल में। ये बातें इसलिए बता रहा हूँ आपको पहले ही कि आप अंडरस्टैंडिंग हो जाए बोलकर। अभी नेक्स्ट लेवल पर बात करते हैं जो यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा लक्ष्मी ऑर्गेनिक के बारे में। इस कंपनी में इतनी क्या खास बात है उसके बारे में आप ये भी समझ लेना। अब देखिए लक्ष्मी ऑर्गेनिक की बात करें तो ये लिथियम से रिलेटेड वर्क करती है। आपको बताना चाहूँगा बहुत ही अच्छी तरीके से लिथियम जो गैस होता है उससे रिलेटेड केमिकल और जो भी यहाँ पर कुछ अलग प्रोसेस होती है स्पेशलिटी केमिकल इस कंपनी का बिजनेस है। और आपको बताना चाहूँगा ये 800 करोड़ रुपए IPO से यहाँ पर रेज करना चाहती है कंपनी। आप कंपनी में देखिए, आपको लगेगा कि पैसे क्यों ज़रूरत है, तो वर्किंग कैपिटल के लिए और साथ साथ जो कंपनी में मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो मशीन्स, अदर यहाँ पर बिल्डिंग, जो भी यहाँ पर ऑफिसेस, फर्नीचर, जो कुछ चीज़ें लेनी हो उससे कंपनी ये ले सकती है। ये बातें हो गई कंपनी के बारे में जो कंपनी फंड रेज करना चाहती है। कंपनी का मेजरली बिजनेस कहूँगा आपको स्पेशलिटी केमिकल्स और अदर कुछ केमिकल कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है और प्रोडक्शन करती है। इस कंपनी में दम ज़रूर नज़र आता है दोस्तों। आपको बताना चाहूँगा इस कंपनी में इतना दम तो ज़रूर है कि आपको पैसे कमा के दे सके और कंपनी में वेल्थ क्रिएशन के लिए आपको बहुत ही अच्छा मौका मिलेगा। आप यहाँ पर आर्टिकल स्टेप बाय स्टेप पढ़ते जाएंगे तो आपको पता भी चलेगा कि जो चाइना से रिलेटेड जितने केमिकल आते थे तो उनकी जो डिमांड रहती थी और उनका जो रॉ मटेरियल रहता था जो हम यहाँ पर इंडिया में मंगाते थे, उनकी ज़रूरत हमें ज़्यादा नहीं थी। और आपको कहूँगा थोड़ा बहुत हमें जो जो चीज़ें मंगाते थे उससे भी बेहतरीन तरीके से इंडिया में बनाना हमने स्टार्ट किया है। तो आप देख लीजिए इंडिया में जो ज़बरदस्त तरीके से केमिकल इंडस्ट्री की जो डिमांड बढ़ रही है, क्यों बढ़ रही है? आप देखते होंगे केमिकल के स्टॉक में इतना अच्छी तरीके से ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट क्यों स्टार्ट हुआ है, क्योंकि जो हम चाइना पे डिपेंड है केमिकल से रिलेटेड, वो हम पूरी तरीके से यहाँ पर आपको कहूँगा कि पूरी तरीके से हम हमारे देश पर ही डिपेंड होना चाहते हैं और हमारे इंडियन कंपनी ही मैन्युफैक्चरिंग करना चाहती है। ये सभी आर्टिकल में आपको बहुत कुछ पढ़ने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप समझेंगे तो आपको यहाँ पर अंडरस्टैंडिंग जरूर होगी। देख लेते हैं आपको यहाँ पर दिखे हुए कि इंडिया चाइना से रिलेटेड जो यहाँ पर रिलेशन जो हमारे प्रॉब्लम हो चुके थे, जो आप सभी जानते हैं, उसका ही इम्पैक्ट ये इंडस्ट्री को भी होता है। तो आपको कहूँगा हर किसी न्यूज़ का अच्छा और बुरा इम्पैक्ट होता है दोस्तों। आप ये बात समझ गए तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, क्योंकि न्यूज़ का ही बहुत ही अच्छे तरीके से आपको कहूँगा फ़ायदा होगा और इन कंपनियों पर आपकी नज़र रहनी चाहिए। IPO के बारे में आपको पहले ही बता दे रहा हूँ इसलिए कि आप यहाँ पर होशियार रहे और आप पैसे जमा करके रख सके कि आपको कोई IPO में यहाँ पर इन्वेस्ट करना है बोलकर। क्या होता है डायरेक्टली यहाँ पर आयन मौके पर ऐसा हो जाएगा कि हमें यहाँ पर IPO आ गया, मालूम हो गया, इससे पहले आप यहाँ पर पैसे जमा करेंगे अच्छा रहेगा। Thank you so much आपका कीमती देकर सभी इन्फॉर्मेशन सुनने के लिए। Thank you.